part51 श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विजयते। श्री Ramcharitmanas ayodhyakand. लखब सनेहु सुभाय सुहाए, बैरु प्रीति नहीं दुरई दुराए। अस कही भेंट सजोवन लागे, कंद मूल फल खग मृग मागे।
उनके सुंदर स्वभाव से मैं उनके स्नेह को पहचान लूंगा। वैर और प्रेम छिपाने से नहीं छिपते। ऐसा कहकर वह भेंट का सामान सजाने लगा। उसने कंद, मूल, फल, पक्षी और हिरन मंगवाए।
मीन पीन पाठीन पुराने, भरी भरी भार कहारन आने। मिलन साजु सजी मिलन सिधाए, मंगल मूल सगुन शुभ पाए।
कहार लोग पुरानी और मोटी पहिना नामक मछलियों के भार भर कर लाए। भेंट का सामान सजाकर मिलने के लिए चले तो मंगलदायक शुभ शगुन मिले।
देखी दूरी ते कहीं निज नामू, कीन मुन सही दंड प्रणामू। जानि राम प्रिय दीन असीसा, भरतहि कयो बुझाई मुनीसा।
निषाद राज ने मुनि राज वशिष्ठ जी को देखकर अपना नाम बतलाकर दूर ही से दंडवत प्रणाम किया। मुनीश्वर वशिष्ठ जी ने उनको राम का प्यारा जानकर आशीर्वाद दिया और भरत जी को समझाकर कहा कि यह श्री राम जी का मित्र है।
राम सखा सुनि संदनु त्यागा, चले उरत उतरही उमगत अनुरागा। गाँव जाति गुह नाव सुनाई, कीन जोहारु मात महिलाई।
यह श्री राम का मित्र है। इतना सुनते ही भरत जी ने रथ त्याग दिया। वे रथ से उतरकर प्रेम में उमगते हुए चले। निषाद राज गुह ने अपना गांव, जाति और नाम सुनाकर पृथ्वी पर माथा टेककर जोहार की।
करत दंडवत देखी तेहि, भरत लीन उर लाई। मनहु लखन सन भेट भई, प्रेमु न हृदय समाई। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रवउसु दशरथ अजिर बिहारी।
दंडवत करते देखकर भरत जी ने उठाकर उसको छाती से लगा लिया। हृदय में प्रेम समाता नहीं है, मानो स्वयं लक्ष्मण जी से भेंट हो गई हो।
भेटत भरतु ताहि अति प्रीति, लोग सिहाय प्रेम के रीति। धन्य धन्य धुनि मंगल मूला, सुर सराहि तेहि बरिसहि फूला।
भरत जी गुह को अत्यंत प्रेम से गले लगा रहे हैं। प्रेम की रीति को सब लोग सिहा रहे हैं, ईर्ष्या पूर्वक प्रशंसा कर रहे हैं। मंगल की मूल धन्य धन्य की ध्वनि करके देवता उसकी सराहना करते हुए फूल बरसा रहे हैं।
लोक वेद सब बातहि नीचा जासु छुई ले सीचा लेहि तेहि भरि अंक राम लघु भ्राता मिलत पुलक परिपूरित गाता।
वे कहते हैं, जो लोक और वेद दोनों में सब प्रकार से नीचा माना जाता है, जिसकी छाया के छू जाने से भी स्नान करना होता है, उसी निषाद से अंकवार भरकर हृदय से चिपटाकर श्री रामचंद्र जी के छोटे भाई भरत जी आनंद और प्रेमवश प्रेमवश शरीर में पुलकावली से परिपूर्ण हो मिल रहे हैं।
राम राम कहि जे जमुहाई तिनहि न पाप पुंज समुहाई। कह तो राम लाई उर लीला लीना कुल समेत जगु पावन कीना।
जो लोग राम राम कहकर जम्भाई लेते हैं, अर्थात आलस्य से भी जिनके मुंह से राम नाम का उच्चारण हो जाता है, पापों के समूह उनके सामने नहीं आते। फिर इस गुह को तो स्वयं श्री रामचंद्र जी ने हृदय से गले लगा लिया और कुल समेत इसे जगत पावन, जगत को पवित्र करने वाला बना दिया।
करम नास जलु सुर सही परई तेहि को कयऊँ शीस नहीं धरई। उलटा नाम जपत जगु जाना जागा जाना वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना।
कर्मनाशा नदी का जल गंगा जी में पड़ जाता है, तब कहिए उसे कौन सिर पर धारण नहीं करता। जगत जानता है कि उल्टा नाम मरा मरा जपते जपते वाल्मीकि जी ब्रह्म के समान हो गए।
स्वपच सबर खस जमन जड़ बावर कोल किरात। राम कहत पावन परम होत भुवन विख्यात। मंगलभवनअमंगलहारी द्रवउसु दशरथ अजिर बिहारी।
मूर्ख और पामर, चंडाल, शबर, खस, यवन, कोल और किरात भी राम नाम कहते ही परम पवित्र और त्रिभुवन में विख्यात हो जाते हैं।
नहीं अचिर जु जुग जुग चली आई केई न दीन रघुबीर बड़ाई। राम नाम महिमा सुर कहई सुनि सुनि अवध लोग सुख लही।
इसमें कोई आश्चर्य नहीं है, युग युगांतर से यही रीति चली आ रही है। श्री रघुनाथ जी ने किसको बड़ाई नहीं दी। इस प्रकार देवता राम नाम की महिमा कह रहे हैं और उसे सुन सुनकर अयोध्या के लोग सुख पा रहे हैं।
राम सकई मिली भरतु सप्रेमा, पूछी कुशल सुमंगल खेमा। देखी भरत कर सीलु सनेहू, भा निषाद तेहि समय विदेहु।
राम सखा निषाद राज ने प्रेम के साथ मिलकर भरत जी ने कुशल मंगल और क्षेम पूछी। भरत जी का शील और प्रेम देखकर निषाद उस समय विदेह हो गया। प्रेम मुग्ध होकर देह की सुध भूल गया।
सकुच सनेह मोदु मन बाड़ा, स्वर तहि चितवत एक टक ठाड़ा। धरि धीरजु बद बंदी बहोरी, विनय सप्रेम करत कर जोरी।
उसके मन में संकोच, प्रेम और आनंद इतना भर गया कि वह खड़ा खड़ा टकट की लगाए भरत जी को देखता रहा। फिर धीरज धरकर भरत जी के चरणों की वंदना करके प्रेम के साथ हाथ जोड़कर विनती करने लगा।
कुशल मूल पद पंकज पेखी, मैं तिहु काल कुशल निज लेखी। अब प्रभु परम अनुग्रह तोरे, सहित कोटि कुल मंगल मोरे।
हे प्रभु, कुशल के मूल आपके चरण कमलों के दर्शन कर मैंने तीनों कालों में अपना कुशल जान लिया। अब आपके परम अनुग्रह से करोड़ों कुलों सहित मेरा मंगल हो गया।
समुझि मोरी करतूति कुलु, प्रभु महिमा जिय जोई। जो न भजई रघुबीर पद, जग विधि वंचित सोई। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रवउस दशरथ अजिर बिहारी।
मेरी करतूत और कुल को समझकर और प्रभु श्री रामचंद्र की महिमा को मन में देखकर, अर्थात कहाँ तो मैं नीच जाति और नीच कर्म करने वाला जीव और कहाँ अनंत कोटि ब्राह्मणों के स्वामी भगवान श्री रामचंद्र जी, पर उन्होंने मुझ जैसे नीच को भी अपनी अहेतु की कृपावश अपना लिया। यह समझकर जो रघुवीर श्री रामचंद्र जी के चरणों का भजन नहीं करता, वह जगत में विधाता के द्वारा ठगा गया है।
कपटि कायरु कुमति कुजाति, लोक वेद बाहिर सब भांति। राम कीन आपन जबहि ते, भयउ भुवन भूषण तबहि के।
मैं कपटी, कायर, कुबुद्धि और कुजाति हूँ और लोक वेद दोनों से सब प्रकार से बाहर हूँ, पर जब से श्री रामचंद्र जी ने मुझे अपनाया है तभी से मैं विश्व का भूषण हो गया।
देखी प्रीति सुनि विनय सुहाई, मिलेउ बहोरी भरत लघु भाई। कही निषाद निज सा नाम सुबानी, सादर सकल जोहारी रानी।
निषाद राज की प्रीति को देखकर और सुंदर विनय सुनकर फिर भरत जी के छोटे भाई शत्रुघ्न जी उनसे मिले। फिर निषाद ने अपना नाम ले लेकर सुंदर, नम्र और मधुर वाणी से सब रानियों को आदर पूर्वक जोहार की।
मधुर वाणी से सब रानियों को सादर प्रणाम किया। जानि लखन सम देहि असीसा, जियऊँ सुखी सय लाख बरीसा। निरखि निषादु नगर नर नारी, भय सुखी जनु लखनु निहारी।
रानियां उसे लक्ष्मण के समान समझकर आशीर्वाद देती हैं कि तुम सौ लाख वर्षों तक सुखपूर्वक जियो। नगर के स्त्री पुरुष निषाद को देखकर ऐसे सुखी हुए मानो लक्ष्मण जी को देख रहे हों।
कहीं लह्यूं एहि जीवन लाहू, भय क्यों राम ब्रद भरी बाहू। सुनि निषादु निज भाग बढ़ाई, प्रमुदित मन लै चलेउँ लवाई।
सब कहते हैं कि जीवन का लाभ तो इसी ने पाया है जिसे कल्याण स्वरूप श्री रामचंद्र जी ने भुजाओं में बांधकर गले लगाया है। निषाद अपने भाग्य की बड़ाई सुनकर मन में परम आनंदित हो रहा है।
सनकारे सेवक सकल चले स्वामी रुख पाई। घर तरु तर सर बाग बन बास बनायन जाई। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रव उसो दशरथ अजिर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी।
उसने अपने सब सेवकों को इशारे से कह दिया। वे स्वामी का रूप पाकर चले और उन्होंने घरों में वृक्षों के नीचे, तालाबों पर तथा बगीचों और जंगलों में ठहरने के लिए स्थान बना लिए।
जय सिया राम।
जय सिया राम।
जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। आरती विजय हनुमान ललाटी, दोष जनन रघुनाथ कलाटी। जाके बल से गिरिवर कांपे, रोग दोष जाके निकट न झांके। अंजनी पुत्र महाबलदाई, संतन के प्रभु सदा सहाई। बेगी रघुनाथ पठाए, लंका जाई सुधिनाए। लंका सुकोट समुख दिखाई, जात पवन सुत बाण भगाई। लंका जारी असुर दल मारे, सिया राम जी के काज सवारे। लखन मूर्छित परे सकारे। आन सजीवन बाण उबारे। बैठी पताल तोरी हम तारे। अहि रावण की भुजा उखारे। बाएँ भुजा असुर दल मारे। दाहिने भुजा संत जन तारे। सुर नर मुनि आरती उतारे। जय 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 हनुमान गोसाई। कंचन थाल कपूर लो छाई। आरती करत अंजना माई। जो हनुमान की आरती गावे। बसि वैकुंठ परम पद पावे।